हेलो मित्रों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग अपने घर में सकुशल होंगे। हम लोग भी बहुत बढ़िया हैं। स्वागत है आप सभी लोगों का आज के vlog में। तो आप लोगों ने देखा था कल कि मैं गई थी कहीं बाहर, यानी कि मैं आई थी डाइवर्सिटी पार्क में, जो कि फॉरेस्ट वाले वो की तरफ से है, मतलब फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वालों का ही, ऐसा मुझे बताया गया था। अदरवाइज़ मुझे अच्छे से पता नहीं है कि कहाँ का है करके। ये है haldwani में सुशीला तिवारी हॉस्पिटल से थोड़ा सा आगे आके लेफ़्ट साइड में रोड करती है ना, वहाँ पर है ये। तो यहाँ पर देखो सभी जगह के ना जो पेड़ हैं वो लगाए गए हैं। पश्चिमी बंगाल का जो राज, राष्ट्रीय, राष्ट्रीय पेड़ यही कहेंगे शायद, हाँ, तो वो लगाया है। झारखंड का है, सब जगह के बहुत सारे यहाँ पर ना पेड़ पौधे लगाए हुए हैं। पूरा ना ये नेचर से कनेक्टेड है सारा का सारा। तो यहाँ पर आने के लिए आप लोगों को अंदर आके जो है एक पचास रुपये का पास या पर्ची कटानी पड़ती है, जो भी आप बोलो। उसके बाद देखो यहाँ पर ना तरह तरह के स्टैचू बनाए हुए हैं, जैसे यहाँ पर एक Crocodile है और यहाँ पर एक कछुआ भी है और बहुत सारे यहाँ पर कमल के फूल लगाए हैं। यार मैं बताऊँ, मुझे तो इतनी खुशी हो रही थी ना इनको देख के कि बस इनको मैं अपने साथ अपने घर ले जाऊँ। अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि कितने कलर के हैं यहाँ पर, कितनी तरीके के हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले तो ये दिखा हमें नॉर्मल कलर था, उसके बाद जो यहाँ पर था ना ब्लू कलर का लोटस था। यार सच्ची में इतना प्यारा मैंने ना कभी भी कमल के फूल सामने से नहीं देखे थे। देखे थे शायद एक बार, या तो मैंने देखा होगा गुलाबी कलर का, बट ना मैंने ऐसे कभी नहीं देखे। इतनी सारी वैरायटी के थे यहाँ पर। ये था यहाँ पर ब्लू कलर का था और चारों तरफ बहुत सारे पेड़ पौधे भी यहाँ पे लगाए थे। ये था पिंक कलर का, देखो जो नेचुरल कलर होता है ना पिंक कलर का। और ना इनका खिलने का शेप भी सबका अलग अलग था, सब अलग अलग तरीके से खिले हुए थे। किसी का अलग तरीके की जो थी पंखुड़ियाँ थी, किसी की अलग थी। और ये वाला तो इतना सुंदर था ना, बहुत ही ज़्यादा। इसमें हल्का पीच कलर आ रहा था। उसके बाद हम थोड़ा सा आगे गए तो यहाँ पर बुद्धा जी के जो है स्टैचू बनाए गए थे, एक छोटा सा वॉक करने के लिए यहाँ पर था। और चारों तरफ बहुत सारे पेड़ पौधे थे ना। मैंने देख के इतनी खुश हो गई कि इतनी सुंदर जगह है और हमको पता ही नहीं ये हमारा चीड़ का पेड़ है उत्तराखंड का। और इसके अंदर भी ना नर्सरी टाइप की बनाई हुई थी, आ, फूल वगैरह नहीं थे, बट बहुत सारे जो बड़े छायादार जो पेड़ होते हैं वो थे। और यहाँ पर देखो मुझे क्या मिला, Dinasour. हाँ जी, मुझे यहाँ पर Dinasour भी मिला। Dinasour भी इन लोगों ने जगह जगह जो है ना बनाए हुए थे, लेकिन इतनी ज़्यादा धूप थी ना यहाँ पर। या तो आप सर्दियों में आओ या फिर जब धूप नहीं होती है, बरसात का मौसम होता है हल्का हल्का, उस टाइम पे आओ तो काफ़ी अच्छा लगता है। यहाँ पे देखो जगह जगह पे जो है ना कमल के फूल ही खिले थे। इसका कलर देखा आपने, अभी आपने इससे पहले तीन चार कलर देखे। अभी मैं आपको जो रियल वाला शेप होता है ना कमल के फूल का, मैं वो भी आप लोगों को इसमें दिखाऊंगी। और यहाँ जगह जगह गमलों में भी लगाए हुए थे बड़ी बड़ी मात्रा में। और इस पेड़ की कटिंग देखो ना आप, ऊपर से सूखा पेड़ था बट इसमें किसी चीज़ की बेल डाल के इतनी सुंदर कटिंग दी हुई थी। और यहाँ पर मुझे एक और क्यूटू सा छोटू सा Dinasour मिला। और अगर दक्ष यहाँ पर होता ना तो डर ही जाता, डरता तो नहीं खैर, लेकिन उसको अच्छा लगता है स्टैचू देख के।
उसके बाद हम थोड़ा सा आगे बढ़ गए और मेरे हाथ में थी पर्ची जो मैं कह रही हूँ हमने कटाई थी फिफ्टी रुपीज़ की। तो उसके बाद हम थोड़ा सा आगे गए, हमने और बहुत सारे जो है ना बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर के देखे, इन लोगों ने एक जगह का पूरा एरिया जो है ना कैक्टस का इन्होंने लगाया हुआ था। मतलब देखो ना सूखे जो पौधे होते हैं जिनको पानी वानी वगैरह कम चाहिए होता है, जिनमें कांटे आते हैं सिर्फ, वो भी कितनी ज़्यादा सुंदरता से भरे होते हैं। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर सारे कैक्टस थे, अलग अलग तरीके के थे, कोई लंबे में थे, कोई छोटे गोल शेप में थे और अलग अलग टाइप के थे। आ, तो पहले तो हमने ना सिर्फ एक ही तरीके का देखते थे हम लोग स्कूल से आते जाते समय रास्ते में था। और ये गोल वाले भी कितने प्यारे लग रहे थे बहुत ज़्यादा। तो हर किसी का इन्होंने ना अलग अलग डिपार्टमेंट बनाया हुआ था, जो बड़े छायादार पेड़ होते हैं उनके अलग, और ये कैक्टस वालों का इनका अलग, और नॉर्मल जो शो पीस वाले होते हैं उनका अलग। लेकिन कुल मिला के बस बात ये थी कि चारों तरफ हरियाली थी और चारों तरफ बहुत ज़्यादा सुकून और शांति थी और बहुत अच्छा लग रहा था। हम लोगों ने इनसे पूछ के एक दो टहनी भी ली थी गुड़हल के फूल के। हमने पूछा था यहाँ पर जो काम करने वाले वर्कर हैं उनसे, फिर उन्होंने हमसे बोला कि आप सामने उनसे पूछ के आओ। तो हम उनसे पूछ के आए थे, तो हम एक दो कटिंग लेके आए थे। उसके बाद हम एक नर्सरी में आ गए थे जहाँ से मैं और मेरी पड़ोस वाली को गमला लेना, मुझे नहीं लेना था, मेरी पड़ोस वाली जो है उनको एक गमला लेना था। तो यहाँ पर हमने काफ़ी सारे गमले देखे जो हमें अच्छे लग रहे थे, बहुत सारा वैरायटी के थे। मुझे ना इनको देख के पता नहीं क्या हो जाता है यार, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, बहुत ज़्यादा चीनी मिट्टी के जितने भी गमले होते हैं, इतने अलग अलग डिज़ाइन होते हैं इनके, सुंदर सुंदर कलर्स होते हैं, बहुत ही ज़्यादा प्यारे लगते हैं। तो हम यहाँ पर गमले देख के छांटने में लगे थे। मुझे ये वाला पसंद आ रहा था बट ये काफ़ी महंगा बता रहे थे इसको। इसमें से कई सारे गमले हैं जो मेरे पास हैं भी, ब्राउन कलर के भी हैं, मुझे पिंक वाले भी इस बार अच्छे लग रहे थे काफ़ी ज़्यादा, बट मैंने लिया नहीं। मैंने फाइनली इनके लिए ये वाला गमला जो है पसंद करके दिया। तो इसका हमने टू पेयर ले, दो का सेट ले लिया, इससे ज़्यादा हम स्कूटी में ले जा भी नहीं सकते थे। हमारे पास प्लांट भी बहुत सारे थे। तो यहाँ पर देखो छोटू मोटू टाइप के बहुत सारे थे, ये भी सुशीला तिवारी रोड में ही है थोड़ा सा आगे जाके। और इन्होंने इतने अच्छे छोटे वाले हैंगिंग वाले गमले भी टांगे थे ना, मेरा तो सब पे मन आ रहा था कि सब कुछ लेके चले जाऊँ, बट पॉसिबल कुछ भी नहीं था। यहाँ पर छोटे वाले गमले साइड में रखे हुए थे। तो उसके बाद हमने जो है यहाँ पर से एक दो हमने गमले ले लिए थे और उसके बाद हम आ गए थे घर की तरफ को। तो रास्ते से मुझे लेनी थी बहुत सारी सब्जी, मैं सच बताऊँ बहुत सारी सब्जी ली थी मैंने, छः सात सौ रुपये की करीबन सब्जी ली थी, क्योंकि एक बार में ले जाओ ना तो सही रहता है, फिर बार बार कौन आए। फिर घर आके मैंने प्लांट लगाना स्टार्ट कर दिया था। दो तीन मैंने जो अंदर रखने वाले सीढ़ियों के अंदर आंगन में रखने वाले थे इनमें मैंने लगा दिया था। बाकियों में मैं शाम के समय लगाऊंगी, मैंने ये सोचा था अभी इनको लगा के रख देती हूँ, वरना फिर ना मेरे को भी अच्छा नहीं लगता है। तो एक गमला उधर सामने था उसमें लगाया, और दो छोटे छोटे वाले थे, एक में मेरे को कैक्टस वाला लगाना था और एक में मेरे को दूसरा वाला लगाना था। तो इसमें मैं बाहर से मट्टी भर के ले आई थी। और आप लोगों को मेरा ये वाला वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, ठीक है ना। मिलेंगे आप लोगों से हम लोग अगले वाले वीडियो में, तब तक लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। यहाँ पर देखो मैंने लगा दिया है प्लांट, तो मैं आप लोगों को बताऊंगी कि इन्होंने कैसा कैसा ग्रोथ किया और मैंने शाम को कौन-कौन से वाले प्लांट लगाए, ठीक है ना। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।